नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SUCCESS WITH RAI ACADEMY में। आज जो टॉपिक है आपका वो है जनगणना 2011। ये टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर एग्ज़ाम में इस टॉपिक से एक क्वेश्चन लगभग पूछा ही जाता है, चाहे वो एसएससी हो, बैंकिंग हो या फिर कोई भी स्टेट लेवल एग्ज़ाम हो, इससे एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। और अभी जो जनगणना 2011 हुई है वो लगभग 2021 तक हर एग्ज़ाम में आपसे पूछा जाएगा। इसलिए आपको इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखना है क्योंकि इस वीडियो में जनगणना के सारे फैक्ट्स को लिया गया है जो कि परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है तथा इसे आपको नोट करना है। पीडीएफ के तौर पर आपको ये इसलिए नहीं दिया गया ताकि आप इसे नोट करेंगे, नोट करेंगे तो समझने और याद करने में काफ़ी आसानी होगी। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले आप ये जानिए कि जनगणना की शुरुआत हुई कहाँ से या इसके साक्ष्य हमें कहाँ से मिलते हैं। तो पहला पॉइंट आपका ये है कि जनगणना का प्राचीनतम साक्ष्य कौटिल्यकृत अर्थशास्त्र से मिलता है। जो कौटिल्य ने अर्थशास्त्र लिखा था उससे हमें जनगणना की जानकारी प्राप्त होती है। उसके बाद है कि मध्यकाल में आईने अकबरी जो अबुल फजल की थी में भी जनगणना का उल्लेख मिलता है। ये तो हो गए कि कहाँ से इसकी उत-, इसकी उत्पत्ति या हमें साक्ष्य मिलते हैं। आधुनिक पद्धति से प्रथम जनगणना स्वीडन में हुई थी और ये सत्रह सौ उनचास, वन सेवन फोर नाइन में हुई थी। उसके बाद आ जाइए नेक्स्ट पॉइंट है, जो 10 साल की जनगणना की प्रथा थी वो सर्वप्रथम अमेरिका में शुरू हुई, वो भी 1890 में। जो इंडिया में भी इस समय जो 10 साल की जनगणना होती है उसकी शुरुआत जो हुई थी वो अमेरिका में हुई थी और वो 1890 में हुई थी। नेक्स्ट पॉइंट है, ब्रिटिश में भारत, ब्रिटिश काल में भारत में पहली जनगणना 1872 में लॉर्ड मेयो के काल में, जबकि प्रथम नियमित जनगणना लॉर्ड रिपन के काल में 1881 में हुई थी। यानी कि जो पहली जनगणना थी वो 1872 में इंडिया में हुई थी और लेकिन जो रेगुलर जनगणना शुरुआत हुई जिसकी हर 10 साल पर, वो हुई 1881 में। नेक्स्ट है कि 2011 की जनगणना जो है वो फिफ्टींथ नंबर की थी, पंद्रहवें क्रम की, पंद्रहवें क्रम की जनगणना थी। नेक्स्ट है, और इसका जो थीम था, आप कह सकते हैं नारा थीम, वो था हमारी जनगणना हमारा भविष्य, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। थीम है हमारी जनगणना हमारा भविष्य। नेक्स्ट पॉइंट है कि 2011 की जनगणना के आयुक्त सी चंद्रमौली थे, सी चंद्रमौली, तथा इस पर टोटल 2200 करोड़ रुपए का खर्च आया था। टोटल 2200 करोड़ रुपए का खर्च आया था। नेक्स्ट है, इसमें नागरिकों से 29 सव-, सवाल पूछे गए थे, यानी कि 29, 29 क्वेश्चन पूछे गए थे।
पहली जाति आधारित जनगणना हाजी मोरा जो कि त्रिपुरा में हुई थी, हाजी मोरा जो कि त्रिपुरा में हुई थी। नेक्स्ट है कि 1921 की जनगणना को महान विभाजक वर्ष भी कहते हैं। 1921 की जनगणना को महान विभाजक वर्ष भी कहते हैं। अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि महान विभाजक वर्ष की जनगणना किस सन में हुई थी तो आपका आंसर होगा 1921 में। आइए नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं, पॉइंट पे। जनगणना 2011 के विविध तथ्य। इसमें देखिए, भारत में विश्व के 2.4 परसेंट क्षेत्रफल पर विश्व की कुल जनसंख्या का 17.5 प्रतिशत, सेवेंटी, सेवनटीन पॉइंट फाइव परसेंट लोग रहते हैं। यानी कि जो इंडिया की जो क्षेत्रफल का अगर हम बात करें तो वो विश्व का 2.4 प्रतिशत है और इसमें विश्व के पूरी जनसंख्या का 17.5 प्रतिशत लोग रहते हैं। आज़ादी के बाद यह सातवीं किंतु क्रम में पंद्रहवीं जनगणना थी, यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद ये सातवें नंबर की जनगणना थी, लेकिन अगर पूरे क्रम की बात करें तो ये पंद्रहवीं जनगणना थी। अब जनगणना के सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि कुल जनसंख्या आपकी कितनी है। कुल जनसंख्या है आपकी 121 करोड़ पाँच लाख उनहत्तर हज़ार पाँच सौ तिहत्तर। ये उस समय का 2011 का जो जनगणना पेश करी गई थी उस समय का फैक्ट है, जो कि अब बढ़ चुका है। इसमें पुरुष जो थे वो इक्यावन दशमलव चार सात प्रतिशत थे और महिलाएँ जो थीं वो अड़तालीस दशमलव पाँच तीन प्रतिशत थीं। आइए नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। देखिए, अगर हम जन घनत्व की बात करें तो 2011 के जनगणना के अनुसार भारत का जन घनत्व तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर दर्ज किया गया, जो कि 2001 की जनगणना से अट्ठावन ज़्यादा है। जो दो, दो हज़ार एक की जनगणना थी उससे अट्ठावन ज़्यादा है। अब जनघनत्व की बात अगर कर लें तो सबसे ज़्यादा जनघनत्व बिहार में है, जो कि 1106 है। सबसे कम जनघनत्व अरुणाचल प्रदेश का है, जो कि 17 है। सर्वाधिक केंद्र शासित जो जनघनत्व है वो दिल्ली का है, जो कि 11,320 है। और सबसे कम अंडमान निकोबार का है, जो केंद्र शासित है, वो है छियालीस, फोर्टी सिक्स। अब अगर हम लिंगानुपात की बात करें, जो कि सबसे इम्पोर्टेंट है, उसमें पूछ ये है कि एक हज़ार पुरुष पर नौ सौ तिरालीस महिलाएँ हैं। एक हज़ार पुरुष पर नौ सौ तिरालीस महिलाएँ हैं और ये सबसे सर्वाधिक है केरल में, जहाँ पर एक हज़ार चौरासी है। सबसे कम हरियाणा में है, जहाँ पर आठ सौ उन्यासी है। उसके बाद केंद्र शासित प्रदेश में पुडुचेरी, जहाँ पर एक हज़ार सैंतीस है, और केंद्र शासित में सबसे कम दमन द्वीप में है, जो कि छः सौ अट्ठारह है। अगर हम अब साक्षरता दर की बात करें, साक्षरता तो सबसे जो टोटल साक्षरता है वो है सेवेंटी थ्री परसेंट। इंडिया की जो साक्षरता दर है वो है तिहत्तर परसेंट। अब इसमें पुरुष की जो साक्षरता दर है वो है अस्सी दशमलव नौ प्रतिशत और महिलाओं की जो साक्षरता है वो है चौंसठ दशमलव छः प्रतिशत। सर्वाधिक साक्षरता केरल की है जो कि चौरानवे प्रतिशत है। सबसे कम है बिहार की जो कि इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत है। वहीं अगर हम केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो सर्वाधिक साक्षरता है लक्षद्वीप की जो इक्यानवे दशमलव आठ प्रतिशत है और सबसे कम है दादर नगर हवेली की जो छिहत्तर दशमलव दो प्रतिशत है। आइए नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। जनसंख्या की दृष्टि से शीर्ष पाँच राज्य। अगर हम जनसंख्या की दृष्टि से पाँच बड़े राज्य देखें तो सबसे है उत्तर प्रदेश जो कि उन्नीस दशमलव नौ आठ करोड़ है, जो कि पूरी जनसंख्या का सोलह दशमलव इक्यावन प्रतिशत है। उसके बाद है महाराष्ट्र जो कि ग्यारह दशमलव तेईस यानी कि ग्यारह दशमलव दो तीन करोड़ है और उसकी जो पूरी प्रतिशत अगर हम देखें तो नौ दशमलव दो आठ प्रतिशत है। बिहार राज्य जिसकी जनसंख्या जो है दस दशमलव चालीस करोड़ है और प्रतिशत में आठ दशमलव साठ प्रतिशत। उसके बाद है पश्चिम बंगाल नौ दशमलव बारह करोड़ और इसकी प्रतिशत है सात दशमलव पाँच चार प्रतिशत। उसके बाद है आंध्र प्रदेश जो है आठ दशमलव चार पाँच करोड़ और जनसंख्या और प्रतिशत की दृष्टि से है छः दशमलव नौ नौ प्रतिशत। यानी कि सबसे ज़्यादा जो जनसंख्या है वो है उत्तर प्रदेश की, उत्तर प्रदेश की लगभग बीस करोड़। नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। ये अगर हम बात करें कि जनसंख्या वृद्धि दर वाले शीर्ष राज्य, यानी कि इन राज्यों में जो जन, जनसंख्या वृद्धि का प्रतिशत था सबसे अधिक पाया गया वो है दादर और नगर हवेली जिसमें पचपन दशमलव नौ प्रतिशत, दमन एवं द्वीप जिसमें तिरपन दशमलव आठ प्रतिशत, पुडुचेरी पच्चीस दशमलव एक प्रतिशत, मेघालय सत्ताईस दशमलव नौ प्रतिशत, अरुणाचल प्रदेश छब्बीस प्रतिशत। यानी कि ये दादर और नगर हवेली जो है उसमें जनसंख्या वृद्धि दर प्रतिशत में सबसे ज़्यादा पाया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है न्यूनतम दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर वाले राज्य, यानी कि जिसमें 10 सालों में सबसे कम जनसंख्या वृद्धि हुई वो है नागालैंड जिसमें point six percent, Kerala four point nine percent, Lakshadweep six point three one percent. Next point है जनसंख्या की दृष्टि से न्यूनतम तीन राज्य, यानी कि जहाँ पर जनसंख्या सबसे कम है वो है सिक्किम, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश। यहाँ पर मिजोरम होगा और अरुणाचल प्रदेश, ये तीन क्रम में राज्य हैं जहाँ जनसंख्या सबसे न्यूनतम है। नेक्स्ट है जनसंख्या की दृष्टि से शीर्ष तीन केंद्र शासित प्रदेश तो वो हैं दिल्ली, पुडुचेरी और चंडीगढ़। ये केंद्र शासित प्रदेश हैं जहाँ पर जनसंख्या सबसे ज़्यादा है। नेक्स्ट है न्यूनतम जनसंख्या वाले केंद्र शासित प्रदेश, तो वो है लक्षद्वीप, दमन द्वीप और दादर एवं नगर हवेली। यहाँ पर सबसे कम जनसंख्या है जो केंद्र शासित प्रदेश हैं। अब नेक्स्ट है सर्वाधिक लिंगानुपात वाले राज्य, वो है केरल, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश। केरल में प्रति हजार पुरुष पर दस चौरासी यानी कि एक हज़ार चौरासी, एक हज़ार पुरुष पर एक हज़ार चौरासी महिलाएँ हैं। तमिलनाडु पर एक हज़ार पुरुष में नौ सौ छियानवे महिलाएँ हैं और आंध्र प्रदेश में एक हज़ार पुरुष पर नौ सौ तिरानवे महिलाएँ हैं। सर्वाधिक लिंगानुपात वाले केंद्र शासित प्रदेश की अगर हम बात करें तो वो है पुडुचेरी, जहाँ पर एक हज़ार पुरुष पर एक हज़ार सैंतीस और लक्षद्वीप में एक हज़ार पुरुष पर नौ सौ सैंतालीस महिलाएँ हैं। ये दो राज्य हैं जो केंद्र शासित हैं। नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। देखिए नेक्स्ट पॉइंट है न्यूनतम लिंगानुपात वाले राज्य। ये है हरियाणा, जहाँ पर आठ सौ उन्यासी है। जम्मू कश्मीर यहाँ पर आठ सौ नवासी है और सिक्किम जहाँ पर आठ सौ नब्बे है। न्यूनतम लिंगानुपात वाले केंद्र शासित प्रदेश जो हैं वो है दमन द्वीप, जहाँ पर प्रति हज़ार पर छः सौ अट्ठारह महिलाएँ हैं। दादर नगर हवेली जहाँ प्रति हज़ार पर सात सौ चौहत्तर महिलाएँ हैं। चंडीगढ़ जहाँ पर आठ सौ अट्ठारह हैं। नेक्स्ट है सर्वाधिक जनसंख्या वाले दो जिले कौन से हैं? वह है महाराष्ट्र का थाणे जिले और पश्चिम बंगाल का चौबीस परगना, जो कि सर्वाधिक जनसंख्या वाले जिले हैं। अब ये न्यूनतम जनसंख्या वाले दो जिले कौन से हैं? वो है दिबांग घाटी, जो कि अरुणाचल प्रदेश में है, और अजाम, ये भी अरुणाचल प्रदेश में ही है। भारत की औसत जीवन प्रत्याशा जो है वो है छाछठ वर्ष, छाछठ वर्ष, और इसमें पुरुष का जो है वो चौंसठ दशमलव छः वर्ष है और महिलाओं का सड़सठ दशमलव सात वर्ष है। सर्वाधिक शिशु मृत्यु दर जो है वो एमपी में है, यानी कि मध्य प्रदेश में है, जो प्रति हज़ार पर उनसठ शिशुओं की है। और न्यूनतम शिशु मृत्यु दर जो है वो गोवा गोवा व मणिपुर का है, जो प्रति हज़ार पर ग्यारह शिशु है। सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाले राज्य हैं उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल, सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाले राज्य। उसके बाद है सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाले राज्य, सर्वाधिक प्रतिशत में सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाले राज्य जो प्रतिशत में है वो है हिमाचल प्रदेश, बिहार और असम। हिमाचल प्रदेश में है नब्बे प्रतिशत, बिहार में है अट्ठासी प्रतिशत और असम में है पिचासी प्रतिशत। आइए नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट है सर्वाधिक जनसंख्या वाले शहरी राज्य। सर्वाधिक जनसंख्या वाले जो राज्य हैं जिसमें शहरी जनसंख्या रहती है वो है महाराष्ट्र, दूसरे नंबर पर है उत्तर प्रदेश और तीसरे नंबर पर है तमिलनाडु। अगर देश के सर्वाधिक लिंगानुपात वाले दो जिलों की बात करी जाए तो वो है माहे, जो कि पुडुचेरी में है, जहाँ प्रति हज़ार पुरुष पर ग्यारह सौ छिहत्तर महिलाएं हैं। अल्मोड़ा, जो कि उत्तराखंड में है, यहाँ पर प्रति हज़ार पुरुष पर ग्यारह सौ उनतालीस महिलाएं हैं। नेक्स्ट है, देश के न्यूनतम लिंगानुपात वाले दो जिले कौन से हैं? देखिए, न्यूनतम लिंगानुपात वाले जो दो जिले हैं वो है दमन, जो कि दमन द्वीप में है, जहाँ पर 533 है प्रति हज़ार पर, और फिर लेह, जो कि लद्दाख में है, जम्मू कश्मीर में, वहाँ पर पाँच सौ तिरासी है प्रति हज़ार पर। देश में उच्च साक्षरता वाले दो जिले कौन से हैं? वो है सरचिप, जो कि मिजोरम में है, जहाँ पर अंठानवे दशमलव सात छः प्रतिशत साक्षरता है, और अजावल मिजोरम, जहाँ पर अंठानवे दशमलव पचास प्रतिशत साक्षरता है। अब यहाँ पर लगभग मान लीजिए सौ प्रतिशत साक्षरता है, जो कि भारत में ही है। देश में न्यूनतम साक्षरता वाले दो जिले कौन से हैं? वो है अलीराजपुर, जो कि मध्य प्रदेश में है, और बीजापुर, जो कि छत्तीसगढ़ में है। अभी कुछ वन लाइनर पे भी फैक्ट्स हैं, ये देख लीजिए। देश की कुल जनसंख्या का सोलह दशमलव छः प्रतिशत है। जो देश की जो कुल जनसंख्या का ये जो साक्षरता है वो है जो अनुसूचित जाति हैं। सर्वाधिक अनुसूचित जनसंख्या वाला राज्य है उत्तर प्रदेश। सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला राज्य है मध्य प्रदेश। देश में सर्वाधिक विकलांग जो है वो दृष्टि विकलांग हैं, जो आँख से नहीं देख सकते हैं। नेक्स्ट है, देश में कुल शहरी जनसंख्या इकतीस दशमलव दो प्रतिशत है और देश में कुल ग्रामीण जनसंख्या जो है वो है अड़सठ दशमलव आठ प्रतिशत। देखिए, ये जो टॉपिक था वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और आपको इसे पूरा पूरी तरीके से याद कर लेना है। और इसमें सभी इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स को लिया गया है जो एग्ज़ाम की दृष्टि से आपके लिए अति महत्वपूर्ण है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।